हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी थिक फिंगर्स हैं। सभी फिंगर्स के ऊपर आपको काफ़ी सारी सीधी खड़ी रेखाएं भी यहाँ पर नजर आएंगी। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा, कुछ इस तरह की रेखाएं आप देख सकते हैं। लगभग इनकी फिंगर्स के दोनों फैलेंजेस, मिडल और लोअर फैलेंजेस के ऊपर आपको ऐसी सीधी खड़ी रेखाएं नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का होना काफी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव काफी मिलनसार स्वभाव का रहता है। दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। अगर हम फिंगर्स की थिकनेस की बात करें तो काफी थिक फिंगर्स हैं। यहां से आप देख सकते हैं लोअर फैलेंजेस काफी थिक हैं, जिस वजह से अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना नेटिव के भीतर रहता है। अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहां पर देखेंगे इनकी शनि फिंगर काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी लेंथ में होना, अच्छी थिकनेस में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी मेहनती नेचर का रहने वाला है। हार्डवर्किंग होने के साथ साथ डिसिप्लिन टाइप की पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है, जिसी वजह से ऐसे व्यक्ति लाइफ में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब हो जाते हैं। अगर हम बात करें इनकी सूर्य फिंगर की, आप यहां पर देखेंगे हल्का सा झुकाव इस फिंगर का शनि फिंगर की तरफ होता हुआ आपको नजर आएगा। बाकी की फिंगर्स का इस मिडल फिंगर की तरफ मुड़ना इंडिकेट करता है कि नेटिव के मन में थोड़ी वैराग्य की भावना रह सकती है। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड भी होते हैं। थोड़ी आइसोलेशन की फीलिंग ऐसे नेटिव को जीवन में परेशानी दे सकती है। लेकिन ओवरऑल इनकी सूर्य फिंगर काफी अच्छी लंबाई में है। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को क्रिएटिव नेचर का बनाता है। काफी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं और ऐसे नेटिव एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनकी इंडेक्स फिंगर की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे काफी थिक फिंगर है, काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। इस फिंगर का स्ट्रांग होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज भी काफी बेहतर रहने वाली हैं। ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं, काफी स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, दूसरों की हेल्प करने वाली पर्सनैलिटी ऐसे नेटिव की रहती है जिनकी तर्जनी उंगली अच्छी लंबाई में हो, अच्छी थिकनेस में हो। ऐसे व्यक्ति काफी धार्मिक प्रवृत्ति के देखे जा सकते हैं। साथ ही साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फिंगर्स के बीच में गैप बनते नजर आएंगे, जैसे खासतौर पर इन दोनों फिंगर्स के बीच में जो इनकी, अ, सूर्य फिंगर है, यह वाली जो फिंगर है सूर्य फिंगर कहलाती है और यह वाली जो फिंगर है मरकरी फिंगर कहलाती है। इन दोनों फिंगर्स के बीच में आपको इस एरिया में गैप बनता हुआ नजर आएगा। ऐसा गैप होना नेटिव को काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट स्वभाव का बनाता है। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं और जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव इन दोनों फिंगर्स के बीच में बनने वाला गैप दर्शाता है। और मरकरी फिंगर की लेंथ की बात की जाए तो यहाँ पर यह फिंगर थोड़ी सी लो सेट होने की वजह से थोड़ी सी आपको शॉर्ट नजर आएगी, क्योंकि यह फिंगर आप देख सकते हैं यहाँ पर इनके सूर्य फिंगर के टॉप फैलन से थोड़ा नीचे रहती हुई, क्योंकि यह फिंगर हल्का सा लो सेट है। क्योंकि अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर और बाकी की फिंगर्स काफी ऊपर से शुरू हो रही हैं, जबकि इनकी मरकरी फिंगर यहाँ पर काफी नीचे से शुरू होने की वजह से टॉप फैलेंज तक पहुंचने में कामयाब नहीं हुई। लेकिन, अ, इंडिपेंडेंटली अगर देखा जाए तो यह फिंगर लेंथ में अच्छी है, लंबाई कम नहीं है, लो सेट होने की वजह से हमें, अ, शॉर्ट नजर आ रही है, जिस वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर रहेंगे। थोड़ी सी शाई टाइप की नेचर रह सकती है, क्योंकि जब भी यह फिंगर लो सेट होती है तो थोड़ी शाई नेचर होने की संभावनाएं, हेजिटेशन वाली नेचर होने की संभावनाएं बढ़ती हैं। अगर बात करते हैं इनके बाकी के सभी माउंट्स की, यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके माउंट्स, खासतौर पर इनका, अ, जो बृहस्पति माउंट है और जो इनका मरकरी माउंट है, ये दोनों ही काफी उभरे हुए नजर आ रहे हैं, काफी प्रोमिनेंट, प्रोमिनेंट नजर आ रहे हैं। यह जो एरिया है यह गुरु का यानी बृहस्पति का एरिया कहलाता है। यह माउंट अगर उठा हुआ हो तो यह नेटिव को नॉलेजेबल बनाता है और काफी अच्छे दिल के इंसान होते हैं ऐसे व्यक्ति जिनका यह माउंट उठा हुआ और साथ ही साथ यह फिंगर भी स्ट्रांग हो, अच्छी लंबाई में हो। इसी के साथ साथ आपको कुछ आड़ी रेखाएं इनके, अ, इस बृहस्पति माउंट के ऊपर नजर आएंगी। कुछ इस तरह की रेखाएं आप देख सकते हैं, ऐसी रेखाएं जिन्हें हम लाइंस ऑफ सिंपैथी कहते हैं। नेटिव को काफी सिंपैथेटिक तरह का स्वभाव नेटिव को देती हैं और ऐसी रेखाएं अधिक मात्रा में होना नेटिव को मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम भी दे सकती हैं। उसी के साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ बारीक रेखाएं नीचे से ऊपर की तरफ उठती हुई, यह जो है इनकी माइंड लाइन है। इसमें से कुछ रेखाएं अगर ऊपर की तरफ उठकर बृहस्पति पर्वत की तरफ बढ़ें तो यह रेखाएं नेटिव को काफी अच्छी तरक्की दिलवाने में हेल्प करती हैं। अगर इनके शनि और सूर्य पर्वत की बात की जाए तो यह माउंट आपको दबते हुए नजर आएंगे, जैसे यहाँ से सेंटर से आप देख सकते हैं इनका शनि पर्वत दबता हुआ। इसी तरह से सूर्य का एरिया भी आपको इस एरिया में अंदर की तरफ दबता हुआ नजर आएगा। किसी भी माउंट का दबना उस प्लैनेट की क्वालिटीज को वीक कर देता है। जैसे शनि माउंट अगर दब जाए तो जीवन में संघर्ष की स्थितियां बढ़ती हैं। यह माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव को अपने जीवन में शुरुआती दौर में अधिक संघर्ष करना पड़ता है। हाथ में भाग्य रेखा मौजूद है, लेकिन भाग्य रेखा भी आपको कई जगह से कटती हुई नजर आएगी। यहां से चलने वाली रेखा, यह रेखा भाग्य रेखा कहलाती है। आप देख सकते हैं भाग्य रेखा को कुछ रेखाएं बीच-बीच में क्रॉस कर रही हैं, ऐसी रेखाएं जिन्हें हम स्ट्रेस लाइंस या राहु रेखाएं कहते हैं। हाथ में राहु रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में कई बार उतार चढ़ाव देखने पड़ेंगे, लाइफ में अप्स एंड डाउन्स अधिक रहते हैं, कुछ ना कुछ तरह का स्ट्रेस नेटिव को अपने जीवन में मिलता है इन रेखाओं की वजह से। क्योंकि यहाँ पर भी आप देखेंगे इनकी लाइफ लाइन को भी यह रेखाएं क्रॉस करती हुई और कुछ रेखाएं तो माइंड लाइन को भी क्रॉस कर रही हैं, जिस वजह से थोड़ा मानसिक तनाव भी नेटिव को मिल सकता है। ओवरऑल अगर हम देखें इनकी इस स्ट्रेस लाइन के बाद की रेखा हमें काफी बेहतर नजर आ रही है। यहां से यह रेखा अच्छी स्ट्रेंथ में नजर आ रही है, जिस वजह से 38 की एज के बाद काफी अच्छी तरक्की इनको अपने जीवन में देखने को मिलेगी। और अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो सूर्य का एरिया यहाँ पर दबता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से नेटिव को यश मिलने में कमी महसूस होती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाती, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। सूर्य माउंट का दबना यहाँ पर यश की कमी तो लाता है, लेकिन सूर्य फिंगर अगर अच्छ-, अच्छी लेंथ में हो तो नेटिव काफी क्रिएटिव होता है और अच्छा सोशल सर्कल भी बना पाता है। अगर हम बात करें इनकी मरकरी माउंट की, आप यहां पर देखेंगे बहुत ही बारीक रेखाएं इस माउंट के ऊपर आपको नजर आएंगी। कुछ इस तरह की रेखाएं जिन्हें हम मेडिकल स्टिग्मेटा का नाम देते हैं। ऐसी रेखाएं होना नेटिव को काफी अच्छी हीलिंग क्वालिटीज देती हैं। ऐसे व्यक्ति दूसरों की मदद करने वाले होते हैं, अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत इनके भीतर रहती है। ऐसे व्यक्ति किसी न किसी तरह से दूसरों को हील कर सकते हैं। इनके बुध पर्वत के ऊपर ऐसी रेखाएं हों, ऐसे नेटिव मेडिकल फील्ड में या सोशल वर्किंग, अ, टाइप की किसी संस्था को ज्वाइन कर सकते हैं और लोगों की हेल्प करने की टेंडेंसी इनके भीतर रहती है। मरकरी माउंट उभरा हुआ है, जिस वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स को बेहतर करेगा और बिजनेस एक्यूमेन को भी यह माउंट स्ट्रॉन्ग करता है। चलिए आगे देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। तो आप यहां पर देखेंगे यह रेखा जिसे हम हार्ट लाइन कहते हैं, आप देखेंगे कुछ इस तरह से यह रेखा दो भागों में विभाजित होती हुई, जिसे हम विष्णु चिन्ह कहते हैं। इस एरिया के ऊपर विष्णु चिन्ह का होना नेटिव को आदर्शवादी बनाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाते हैं, लेकिन यह तरक्की नेटिव को तभी मिल पाती है जब ऐसा व्यक्ति ईमानदारी के रास्ते पर चले। अगर ऐसा नेटिव जिसके हाथ पर Vishnu Symbol बन रहा हो, बेईमानी कर कर किसी भी गलत तरीके से धन कमाने की कोशिश करता है तो जीवन में बड़ी दिक्कतों का सामना भी नेटिव को करना पड़ सकता है। ओवरऑल यह रेखा यहाँ पर काफी अच्छी नजर आ रही है। यहाँ पर आकर कुछ बारीक रेखाएं और थोड़ी शैलोनेस इस एरिया में आपको नजर आएगी। लगभग 50 के बाद की एज में थोड़ी ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कतें होने की संभावनाएं रह सकती हैं, लेकिन कोई मेजर इशू यहाँ पर इनकी हार्ट की लाइन इंडिकेट नहीं कर रही। माइंड की लाइन की बात की जाए, आप देखेंगे बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है यहाँ तक पहुंचती हुई। इस तरह की लंबी मस्तिष्क रेखा का होना काफी अच्छी मेमोरी को दर्शाता है, लेकिन साथ ही साथ इस रेखा को कुछ रेखाएं क्रॉस करती हुई भी आपको नजर आएंगी या टच करती हुई रेखाएं। यह जो रेखाएं मैंने आपको अभी ब्लू कलर में ड्रॉ कर कर दिखाई हैं, इन्हें हम स्ट्रेस लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाएं अगर माइंड लाइन को क्रॉस कर रही हैं तो थोड़ा स्ट्रेस देने का, तनाव देने का काम करती हैं। लेकिन ओवरऑल माइंड लाइन काफी अच्छी लंबाई में है, काफी प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी रहेगी, काफी अच्छी मेमोरी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी जीवन रेखा को। आप देखेंगे इनकी जीवन रेखा काफी अच्छी लेंथ में है और जीवन रेखा के अंत में बिल्कुल काफी अच्छा एक फिश का सिंबल आपको बनता हुआ नजर आएगा। इस एरिया में आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का एक बहुत ही अच्छा फिश का सिंबल आपको बनता हुआ नजर आएगा। ऐसा चिन्ह अगर किसी के भी हाथ में इस एरिया पर, केतु माउंट इसको इसको हम कहते हैं, यहां पर बन रहा हो तो यह नेटिव को जीवन में कई बार लंबी दूरी की यात्राएं देता है। फॉरेन ट्रैवल्स के संभावनाएं अधिक रहती हैं। अचानक धन लाभ हो सकता है। विदेश यात्राओं के साथ साथ कई बार इनहेरिटेड वेल्थ मिलने की संभावनाएं और इंश्योरेंस की तरफ से धन मिलने की संभावनाएं इस तरह के चिन्ह की वजह से पॉसिबल है। अचानक धन जीवन में कई बार मिलने की संभावना यह चिन्ह इंडिकेट करता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की तो आप यहां पर देखेंगे लगभग इस तरह की लाइफ लाइन बाहर की तरफ रेखाएं निकलती हुई 75 के आसपास की एज को इंडिकेट करती हुई और अपने जन्म स्थान से दूर किसी दूसरे स्थान पर जाकर बसने की संभावनाओं को इस तरह की रेखा इंडिकेट करती है। ओवरऑल अगर हम इनके शुक्र पर्वत की बात करें तो यह जो एरिया है वीनस यानी शुक्र का एरिया कहलाता है। उभरा हुआ वीनस माउंट जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं व्यक्ति को दिलवाता है, लेकिन इस माउंट के ऊपर इस तरह की बारीक रेखाएं जिन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं, ऐसी वरी लाइंस यहाँ पर मौजूद हैं, जिसकी वजह से नेटिव को फैमिली की तरफ से इंस्टेबिलिटी फेस करनी पड़ सकती है। थोड़ी दिक्कतें मैरिड लाइफ में भी ऐसी रेखाओं की वजह से आ सकती हैं, लेकिन ओवरऑल कोई मेजर इशू यहाँ पर इनकी शुक्र पर्वत के जरिए नजर नहीं आ रहा। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे यह एरिया काफी उठा हुआ है, लेकिन इस माउंट के ऊपर आपको बहुत सारी ऐसी बारीक छोटी-छोटी रेखाएं नजर आएंगी। इस तरह की रेखाएं ट्रैवल लाइंस कहलाती हैं। शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल ऐसी रेखाओं की वजह से काफी अधिक रहते हैं, लेकिन साथ ही साथ ऐसी रेखाएं जितनी अधिक इस एरिया के ऊपर मौजूद होती हैं उतनी एंग्जाइटी भी व्यक्ति को देती हैं। बेचैनी इन, इन रेखाओं की वजह से हो सकती है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।